हेलो दोस्तों, आज हम लोग आये हैं अपने जो पेड कर लगाये थे उसको देखने के लिए कि अच्छे से लगा है, कोई जानवर नुकसान तो नहीं पहुचाया, आइए देखते हैं कौन सा पेड कैसे लगा है देखिए ये फस्ट पेड है, जो कल हम लोगोंने बरगत का पेड लगाया था, अभी अच्छे से कंडिशन में हैं, कोई नुकसान नहीं पहुचाया जानवर इसको, और भी पेड देखते हैं हम लोग जितना लगाये हैं, पूरा नहर पे देखिए चारो तरफ पेड ही पेड पकड़ी का, यह भी पकड़ी का बिरिक्ष है, यह हम बारी-वारी से सब बिरिक्ष को आज देखेंगे, कौन-कौन हमने लगाया है यह एक पीपल का ब्रिक्ष है जो हम six month पहले लगा थे इसका अभी जो भेरा हुगा था वो तूट गया है लेकिन फिर भी यह पेड़ ठीक है निकल जाएगा यह भी एक पीपल का पेड़ था जो यह भी six month पहले लगा था यह भी अभी सही है यह पीपल का पेड़ हम एक साल पहले लगा थे यह बहुत अच्छे से ग्रोथ किया है और बहुत बढ़ियां ग्रोथ किया है सबसे बढ़ियां पेड़ यही ग्रोथ किया है मेरा और भी है यह पीपल का पेड़ देखिए हम लोग 5 साल पहले यह पीपल का बिक्ष लगा थे यह इतना बड़ा हो गया है कि देखके मन खुस हो जाता है बहुत अच्छा विकास किया है यह पीपल का पेड़ पांच साल पहले यही फ़स्ट पेड़ हम लगाये थे जो आज बहुत बढ़ा हो गया है उसके साइड में पकड़ी भी लगाये थे दोनों का विकास बहुत यह है सामने जितना यहां पेड़ पकड़ी और वर्का दिखेगा सब हमारे द्वारा लगाया गया है देखिए यह बर्गत का ब्रिक्ष यह भी बहुत अच्छा विकास किया है कि और भी हम देखते हैं कि यह पीपल का ब्रिक्ष है कि इधर भी गवर्मेंट के तरफ से लगाया गया है पूरे जंगली के ब्रिक्ष लेकिन इसकी लाइफ उतनी नहीं है जितनी पीपल पकड़ी और बर की लाइफ होती है यह पीपर पकड़ी बर्ड जो है लगभग हजार सालों तक रह सकता है लेकिन यह सब पेड़ जो लगा हुआ है यह ज्यादा दिन नहीं चलता है यह कल नहीं हम लोग परसो लगाये थे दो दिन पहले वह है यह भी अभी अच्छे कंडिशन में है और यह उसके बाद एक पीपर का पेड़ है उसके बाद भी हम लोग लगाये थे यह हम लोग तीन दिन पहले जो फर्स पेड़ लगाये थे वह है यह भी बढ़िया है हरा है कोई दिक्कत नहीं है इसमें भी ऐसा ही वीडियो देखने के लिए हमें करें लाइक करें और सब्सक्राइब करें करें हमेशा आपको ऐसे ही नेचर से जुड़े हुए वीडियो दिखाएंगे और नेचर से रिलेटेड गाम करेंगे सब कुछ दिखाएंगे